C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। दिमागी कसरत, पृष्ठ 338। एक, आमों की एक टोकरी से आमों को दो-दो के समूह में गिनने पर एक बचता है, तीन-तीन के समूहों में गिनने पर दो बचते हैं, चार-चार के समूह में गिनने पर तीन बचते हैं, पांच-पांच के समूह में गिनने पर चार बचते हैं, छह-छह के समूह में गिनने पर पांच बचते हैं, लेकिन सात के समूह बनाकर गिनने पर कुछ शेष नहीं बचता। टोकरी में कम से कम कितने आम थे? दो। एक लड़के से तीन, पांच, बारह तथा एक और संख्या का ल स निकालने के लिए कहा गया, लेकिन परिकलन करते समय उसने बारह के स्थान पर इक्कीस लिखा और फिर भी उसका उत्तर सही निकलता है। चौथी संख्या क्या हो सकती है? तीन। कपड़े के पांच टुकड़ों की लंबाई पंद्रह मीटर, इक्कीस मीटर, छत्तीस मीटर, बयालीस मीटर, अड़तालीस मीटर है। एक मापने की छड़ी से ये सभी पूर्ण इकाई रूप में मापी जा सकती हैं। छड़ी की अधिकतम लंबाई क्या हो सकती है? चार। तीन पात्र हैं, उनमें से एक में पूरा दस लीटर दूध ही आता है तथा वह पूरा भरा हुआ है। बाकी दोनों पात्रों में क्रमशः सात लीटर और तीन लीटर दूध आता है। पात्रों में कोई मापन चिन्ह नहीं है। एक ग्राहक ने पांच लीटर दूध मांगा। आप उसे उतना दूध कैसे देंगे? उसे आंखों द्वारा अनुमान का विश्वास नहीं होगा। पांच। सत्ताईस में कौन सी दो अंकों वाली संख्याएं जोड़ी जाएं कि उसके संख्यांक बदल जाएं? छह। सीमेंट का गारा बनाया जा रहा था जिसमें आयतन के हिसाब से सीमेंट और रेत का मिश्रण अनुपात एक अनुपात छह है। आयतन की बयालीस इकाई के गारे में कितना सीमेंट और मिलाया जाए कि नया अनुपात दो अनुपात नौ हो जाए? सात। साधारण नमक के पानी के साथ मिश्रण में नमक और पानी का भार के अनुसार अनुपात तीस अनुपात सत्तर है। इस तरह के एक किलोग्राम मिश्रण में से यदि सौ ग्राम पानी भाप बनकर उड़ जाए तो भार के अनुसार नमक और पानी का अनुपात क्या हो जाएगा? आठ। मधुमक्खियों के एक झुंड का आधा भाग सरसों के खेत में शहद इकट्ठा करने गया, शेष का तीन चौथाई गुलाब के बाग में चला गया। शेष बची हुई दस अभी तक निर्णय नहीं ले पाईं। झुंड में कुल कितनी मधुमक्खियां थीं? पृष्ठ तीन सौ उनतालीस।
नौ। पंद्रह बच्चे एक वृत्ताकार घेरे में बैठे हैं। उन्हें कहा गया है कि वे अपने एकदम अगले से अगले को रुमाल दें। यह खेल तब रुक जाएगा जब रुमाल वापस उसी बच्चे के पास आएगा जिसने खेल प्रारंभ किया था। इसे इस प्रकार लिखा जा सकता है। एक से तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, वापस एक। यहाँ हम देख सकते हैं कि रुमाल सभी बच्चों के हाथों में आया। एक, क्या होगा यदि रुमाल बाएँ से बीच में हर बार दो बच्चे छोड़कर देना शुरू करें? क्या तब प्रत्येक बच्चे को रुमाल मिलेगा? दो, क्या होगा यदि बीच में तीन बच्चे छोड़े जाएँ? आप क्या देखते हैं? किन स्थितियों में सभी को रुमाल मिलता है और किन स्थितियों में नहीं? इस खेल को 16, 17, 18, 19, 20 बच्चों के साथ खेलकर देखिए। आप क्या देखते हैं? दस। दो संख्याएँ नौ और सोलह लें। नौ को सोलह से भाग देकर शेष फल प्राप्त करें। शेष फल क्या होगा जब दो गुणा नौ को सोलह से भाग करें, तीन गुणा नौ को सोलह से भाग करें, चार गुणा नौ को सोलह से भाग करें, पाँच गुणा नौ को सोलह से भाग करें और ऐसा करते करते पंद्रह गुणा नौ को सोलह से भाग करें। शेष फलों की सूची बनाइए। अब संख्या बारह और चौदह लीजिए। शेष फलों की सूची बनाइए। जब बारह, बारह गुणा दो, बारह गुणा तीन, बारह गुणा चार, बारह गुणा पाँच, बारह गुणा छह, बारह गुणा सात, बारह गुणा आठ, बारह गुणा नौ, बारह गुणा दस, बारह गुणा ग्यारह, बारह गुणा बारह, बारह गुणा तेरह को चौदह से भाग करें। क्या उपरोक्त दोनों स्थितियों में कुछ अंतर दिखाई देता है? ग्यारह। आपको दो पात्र दिए जाते हैं जिनकी धारिता क्रमशः नौ लीटर और पाँच लीटर है। पात्रों पर न तो कोई मापन चिन्ह है और न ही दृश्य अनुमान संभव है। नल से तीन लीटर पानी कैसे इकट्ठा करेंगे? आप पात्र का प्रयोग पानी डालने के लिए कर सकते हैं। यदि पात्रों की धारिता क्रमशः आठ लीटर और छह लीटर हो तो क्या आप पाँच लीटर पानी इकट्ठा कर सकते हैं? बारह। एक सभागृह की पूर्वी दीवार का क्षेत्रफल 108 वर्ग मीटर है। उत्तरी दीवार का क्षेत्रफल 135 वर्ग मीटर है और फर्श का क्षेत्रफल 180 वर्ग मीटर है। सभागृह की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तेरह। यदि दो अंकों की एक संख्या के इकाई अंक में से चार घटाया जाए और दहाई अंक में चार जोड़ा जाए तो इस प्रकार प्राप्त संख्या दोगुनी हो जाती है। संख्या ज्ञात कीजिए।
चौदह। दो नाविक एक नदी के दो सम्मुख किनारों से एक साथ विपरीत दिशा में चलने के 45 मिनट बाद एक दूसरे को पार यानी क्रॉस करते हैं। वे जब तक नाव चलाते हैं, जब तक कि दूसरे किनारे पर पहुंचकर वापस उसी प्रारंभिक किनारे पर न आ जाएँ। वे दोबारा एक दूसरे को कब पार करेंगे? पृष्ठ 340। पंद्रह। तीन लड़कियाँ सीढ़ियाँ उतर रही हैं। एक लड़की दो सीढ़ी एक कदम में उतरती है, दूसरी तीन सीढ़ी और तीसरी चार सीढ़ी एक कदम में उतरती है। वे तीनों सीढ़ियों के शुरू होने के पहले स्थान पर अपने पैरों के निशान छोड़ते हुए चलती हैं। वे सभी अंतिम सीढ़ी पर एक साथ पहुँचती हैं। कितनी सीढ़ियों पर केवल एक जोड़ा पैरों के निशान होंगे? क्या कोई ऐसी भी सीढ़ी है जिस पर पैरों के निशान नहीं होंगे? सोलह। सैनिकों के एक समूह को तीन तीन पंक्तियाँ बनाकर एक कतार में खड़े होने को कहा गया। यह देखा गया कि एक सैनिक बच जाता है। जब उन्हें पाँच पाँच की पंक्ति में खड़े होने को कहा गया, तब दो सैनिक बच जाते हैं। जब उन्हें सात सात की पंक्ति में खड़े होने को कहा गया, तब तीन सैनिक बच जाते हैं। समूह में कुल कितने सैनिक थे? सत्रह। चार बार नौ का प्रयोग कर विभिन्न संक्रियाएँ, योग, व्यवकलन, गुणा इत्यादि लगाकर सौ प्राप्त कीजिए। अठारह। दो गुणा दो गुणा दो गुणा करते हुए गुणा दो तीस बार के गुणनफल में कितने अंक होंगे? उन्नीस। यदि एक व्यक्ति तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है तो अपने गंतव्य स्थान पर पाँच मिनट देरी से पहुँचता है। यदि वह चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चले तो दस मिनट जल्दी पहुँच जाता है। प्रारंभिक स्थान से गंतव्य स्थान की दूरी ज्ञात कीजिए। बीस। दो वाहनों की चालों का अनुपात दो अनुपात तीन है। यदि पहला वाहन 50 किलोमीटर दूरी तीन घंटे में तय करता है तो दूसरा वाहन दो घंटे में कितनी दूरी तय करेगा? 21। श्री नटराजन की आय का व्यय के साथ अनुपात सात अनुपात पाँच है। यदि वह एक महीने में दो हज़ार रुपये बचाता है तो उसकी आय कितनी होगी? बाईस। एक लॉन की लंबाई का चौड़ाई से अनुपात तीन अनुपात पाँच है। इसमें बाड़ लगाने का खर्चा बत्तीस सौ रुपये आया, जो कि दो रुपये प्रति मीटर की दर से है। लॉन को दस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से विकसित करने पर कितना खर्च आएगा? तेईस। यदि अंगूठे के लिए एक, तर्जनी यानी इंडेक्स उंगली के लिए दो, मध्यमा यानी मिडल के लिए तीन, अनामिका यानी रिंग उंगली के लिए चार, कनिष्ठिका यानी लिटिल उंगली के लिए पाँच और इसी प्रकार पीछे से गणना करते हुए छह अनामिका उंगली के लिए, सात मध्यमा उंगली के लिए, आठ तर्जनी उंगली के लिए, नौ अंगूठे के लिए, दस तर्जनी उंगली के लिए, ग्यारह मध्यमा उंगली के लिए, बारह अनामिका उंगली के लिए, तेरह कनिष्ठिका उंगली के लिए, चौदह अनामिका उंगली और इसी तरह आगे भी गिनती करते जाएँ तो किस उंगली के लिए एक हज़ार गिनेंगे? पृष्ठ तीन सौ इकतालीस। चौबीस। आम के एक बाग से तीन मित्रों ने मिलकर कुछ आम तोड़े और इन्हें इकट्ठा कर सो गए। कुछ समय बाद उनमें से एक मित्र उठा और उसने इकट्ठे किए गए आमों को तीन बराबर भागों में बांटा तो एक आम बच गया, जिसे उसने बंदर को खिला दिया और एक भाग अपने पास रखकर फिर सो गया। थोड़ी देर बाद दूसरा मित्र उठा और उसने भी शेष आमों को अनजाने में तीन बराबर भागों में बांटा तो एक आम बच गया, जिसे उसने बंदर को खिला दिया और एक भाग अपने पास रखकर सो गया। थोड़ी देर बाद तीसरा मित्र उठा, उसने भी शेष बचे आमों को अनजाने में तीन बराबर भागों में बांटा तो एक आम बच गया, जिसे उसने बंदर को खिला दिया और अपना एक भाग अपने पास रखकर सो गया। कुछ देर बाद तीनों मित्र एक साथ उठे तो तीस आम मिले। बताइए, प्रारंभ में कुल कितने आम तोड़े गए थे? पच्चीस। विशिष्ट संख्या। एक संख्या है जो बहुत विशिष्ट है। यह संख्या अपने अंकों के योगफल की तिगुनी है। क्या आप यह संख्या ज्ञात कर सकते हैं? छब्बीस। दस पौधों को सीधी रेखाओं में ऐसे लगाना है कि प्रत्येक रेखा में ठीक ठीक चार पौधे आ जाएँ। सत्ताईस। निम्नलिखित प्रत्येक क्रम में अगली संख्या लिखिए। ए, एक, पाँच, नौ, तेरह, सत्रह, इक्कीस, डैश। बी, दो, सात, बारह, सत्रह, बाईस, डैश। सी, दो, छह, बारह, बीस, तीस, डैश। डी, एक, दो, तीन, पाँच, आठ, तेरह, डैश। ई, एक, तीन, छह, दस, पंद्रह, डैश। अट्ठाईस। नीचे दिए गए कथन के क्रम को देखिए। इकतीस गुणा उनतालीस बराबर तेरह गुणा तिरानवे। प्रत्येक पक्ष में दोनों संख्याएँ सह अभाज्य हैं और संगत संख्याओं के क्रम को संख्यांकों को बदलकर प्राप्त किया जा सकता है। ऐसे ही कुछ और संख्या युग्मों को लिखने का प्रयास कीजिए। पृष्ठ 342।
उत्तर माला एक, एक सौ उन्नीस, दो, अट्ठाईस, तीन, तीन मीटर, चार, व्यक्ति उनसे अलग एक खाली बर्तन लेता है। तीन लीटर वाले पात्र की सहायता से नौ लीटर दूध दस लीटर वाले पात्र से खाली पात्र में डाल लेगा। इस प्रकार एक लीटर दूध दस लीटर वाले पात्र में बच जाएगा। सात लीटर वाले पात्र की मदद से सात लीटर दूध अलग वाले पात्र से निकालेगा और उसे दस लीटर वाले पात्र में डाल देगा। अब दस लीटर वाले पात्र में एक जमा सात बराबर आठ लीटर दूध होगा। तीन लीटर वाले पात्र की सहायता से वह तीन लीटर दूध दस लीटर वाले पात्र में से निकालेगा। इस प्रकार उसमें आठ घटा तीन बराबर पांच लीटर दूध बच जाएगा, जो कि वह ग्राहक को देगा। पांच, चौदह, पच्चीस, छत्तीस, सैंतालीस, अट्ठावन, उनहत्तर। छह, दो इकाई। सात, एक अनुपात दो। आठ, अस्सी। नौ, एक, नहीं, सभी बच्चों को यह प्राप्त नहीं होगा। दो, सभी प्राप्त करेंगे। दस, नौ, दो, ग्यारह, चार, तेरह, छह, पंद्रह, आठ, एक, दस, तीन, बारह, पाँच, चौदह, सात, बारह, दस, आठ, छह, चार, दो, शून्य, बारह, दस, आठ, छह, चार। ग्यारह, नौ लीटर के पात्र को भरिए। पांच लीटर वाले पात्र की सहायता से उसमें से पांच लीटर निकाल लें। अब पांच लीटर वाले पात्र को खाली कर दें। बचा हुआ चार लीटर इस नौ लीटर वाले पात्र में से पांच लीटर वाले पात्र में डाल दें। अब नौ लीटर वाले पात्र को पुनः भरें। पांच लीटर वाले पात्र को भर लें। नौ लीटर वाले पात्र में आठ लीटर रह जाता है। पांच लीटर वाले पात्र को खाली कर लें। नौ लीटर वाले पात्र से इसे भर लें। नौ लीटर वाले पात्र में तीन लीटर बच जाएगा। बारह, लंबाई बराबर नौ मीटर। तेरह, छत्तीस, चौदह, नब्बे मिनट। पृष्ठ तीन सौ तैंतालीस। पंद्रह, वे सीढ़ियां जिनमें पैरों के एक जोड़े के निशान हैं, दो, तीन, नौ, दस। वे सीढ़ियां जिन पर कोई निशान नहीं है, एक, पांच, सात, ग्यारह। सोलह, बावन, सत्रह, निन्यानवे जमा नौ बटा नौ, अठारह, दस, उन्नीस, तीस किलोमीटर, बीस, पचास किलोमीटर, इक्कीस, सात हजार रुपये प्रति माह, बाईस, पंद्रह लाख रुपए, तेईस, तर्जनी उंगली, चौबीस, एक सौ छह आम, पच्चीस, सत्ताईस, छब्बीस, एक व्यवस्था की जा सकती है सी के आकार में।
सत्ताईस, ए पच्चीस, बी सत्ताईस, सी बयालीस, डी इक्कीस, ई इक्कीस। अट्ठाईस, एक ऐसा युग्म है तेरह गुणा बासठ बराबर इकतीस गुणा छब्बीस। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.